इस एपिसोड के अंदरम देखने माले की पुलिस एक एलियन के पीछे पड़ी होती है और वो जो एलियन होता है हो कोई और नहीं पूराना एलियन हेज़ ब्लास होता है लेकिन पुलिस और उसके बारचित निवके तर्फ की पूर पढ़ी है पूरे एपिसोड देखें उसके बार मैं इन लोगों के उपर फायर करता है और वो कहता है कि तुम लोग मेरे पीछे क्यों पढ़े हो आखर मैंने ऐसा किया ही क्या है इतने में पुलिस वाला उसे अपनी कार से ठोक देता है और वो दूर जाके गहता है मीची गिरने के बार में वो भिहोश हो जाता है और वो अपनी इंसानी शेalth में वापस आजाता है इस सारी की सारी उसे पकड़ लेता है और उसे एक बरफीली जे가 पे रग देता है और वहां पर उससे पूस्ता है कि तुमारा प्लैन क्या है वो बताओ क्योंकि तुम सारी के सारी जो खेत है वहां पे आग लगा के कोई चीज बना रहे हो और हमें बताओ तुमा के क्या करने वाले हो इतने मुझे पुलिस वाला होता है वो उसका प्लमर बैज ले लेता है और वो कहता है कि बताओ मुझे क्या चीज है केवन केटी तुमने साइन बोर्ड नी पढ़ा किया उसके बाद में बैन कहते है कि अगर तुम इतनी अराम से गाड़ी चलाओगे तो मैं घर जाने में आज फिर से लेट हो जाओगा और माम मुझे फिर से सुनाएगी कैवन केटे है उसके बाद माम तुमें घर से बढ़र निकलना कीज़ी लगेए और उसके बाद में कैते हैं लो भीडिका है उसके बाद में ग्रैणर बेखते हैं जिसके कंदर को सिगनल आ रहे होता है और इख़ता है वह से निकलने का रहा होता है जाता है बतबपसे लगा लेता है और वह दिवाल को पिगला के वहां से चला जाता है उसके बन में आपे Ben Gwene और Kevin आ जाते है Gwene कर दिया इतना बड़ा छीर कैसे हुआ उसके बन में अंदर जाते है और Ben आपे दीखते है एक Plumber Batch को Ben जाके उस Plumber Batch को उठा लेता है और वो कहते है शैट से Grandpa Max का होगा और Grandpa Max उसी एलियन के पीछे गई होगे जिसने दिवाल को जलाया है इदर हम देखते हैं वो जो एलियन होता है वो पुलिस वालो से बच रहा होता है लेकिन एकदम से पुलिस वालो इसके सामने आ जाते है वो उसको उपर फायर करने वाले होते हैं लेकिन वो एकदम सुनकी गण को पिगला देता है यहां पर Kevin करता है यह तो तुम्हारी पुरारी Heat Blast जैसा लग रहा है और क्या मैं इसे भी पीटू जैसे मैं तुम्हे पीटा करता था इतने में जो Ben होता है वो जैट्री के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है यह two very hotman kólit चांक perfect sh work जैते हुए उसके बाद में और 258 समय नीचे घर जाता है जैसे वह इसके उप्र लेजर मारता है और बेंस साके कहते हैं कि लाल kolor की टीश piss में भुजरूग सायत में तुम्हारा इतने में केविन पुलिस वालों का जहान बढ़िय मिल माइं मिलता है है सभinfluxking पर ले आता है वो एलियन पूस्ता है कि तुमने मुझे क्यों बचाया बैंग करते हैं तुम्हारे अंदर अपना बच्पन दिखता है वो पूस्ते हैं तुम भी एक एलियन हो वह बताता है कि मुझे मेरी पावर्स कुछ ताइम पहले ही मिली है मैं एक दिन सो रहा था और एक किसी केमत के लिए तुम्हें पूरी 400 डॉलर पे करने पड़ेंगे कैविन कैते हैं वो करने में तुम्हेंने सैंट्चुरी बना रहा कि क्योंकि एवन ने आज तक एक भी बिल पेनी किया होता ग्वेन कैते मुझे नहीं लगता है इन सब चीजों का ग्रैंपा मैक से कोई ल केविन कैते मुझे मेरी पावर जादू की किताबों और तावीजों से मीली है कविन कैते जादू जैसे कुछ नहीं होता इसके बन में सारे के سरे बяжन के पास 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 हैsражी शोकर कहने है उसके बन में अपने असली रूप में आ जाता है, उसके बन में जो बैन होता है, वो बता थैंकि मैंने ऊपर से कुछ ऐसा देखा, उसके बन में ग्वैन किते हैं, यह तो कुछ सर्किट जैसा लग रहा है, यह सारी जब ऊपर जाके देखते तो, और पर रोष्नी जेषना होती यह लोग उतल है उतनी में में जो पुलिस कोुछेते में ​​ उसके बाद उनका लीडर कहता है कि यहां की सारी गर्मी चोरी करके अपनी पावर बढ़ा रही हूँ और जैसे वनके उपर हमला करने वाला होता है कैवन उनकी गन तोड़ देता है इतने में पीछी से वोई लोग आ जाते हैं जिनोंने सब कुछ बनाया होता है और उनके उपर हमला कर देता है जैसे उनके उपर हमला करते है ग्वैनी ने बचा लेती है और यहां पर जो बैन होता है वो स्वामफार बनके इन से लड़ने लग जाता है यहां पर काफी कदर नाग फाइट चलती है और यहां पर जो स्वामफार होता है वो भी आपे काफी कतानाग fight देता है, आपे सबी लोगों को मार रहा होता है fight करते करते हुआ उनमें से एक का helmet गर जाता है और band देखते हैं कि यह सारे के सारे DNA aliens है उन सबी लोगों को मारने के बार में band बताता है कि DNA aliens को सर्दी की जरुवत होती है इस वज़े से उन्होंने इस सब कुछ बनाया है इतने में जो बाके के DNA aliens होते हैं वो पीछी से आ जाता है और band को जमा देता है band के साथ साथ उसके जो teammates होते हैं उने भी जमा देता हैं सबी लोगों को देरी जीरी करके जमा रहे होता है लेकिन आपर जो heat blast होता है जैसे वो उसे जमाने की कोशिश करता है उसे कुछ फर्क ही पड़ता क्योंकि इनकी beam का सरगर्मी पे नहीं पड़ रहा होता इतने में जो band होता है वो भी अपने हाथों में आज जला के छूट जाता है और इस सारे के सारे heat blast के पीछे पड़े होता है लेकिन band अपने हाथों से कुछ गैसे निकालके सारे plants को अपने कंट्रोल में करके DNA lens को मार देता है उसके बन में band heat blast से कहता है कि उपर जिपने भी DNA lens दिख रहे है उन सभी को तुमें मारना है वो कहते कि मुझे उचाई से डर लगता है band कहते है शुरॉआत में मुझे भी problem हुआ करते थी लेकिन मैं तुमें एक tip देता हूँ उसके बन में band जैसे जमीन का तुकड़ा उतारके उसे आग में चलाके उड़ता है वैसे हमारे जो heat blast है वो भी उसी का तरीका अपनाता है और वो सारे के सारे DNA lens को मारने लग जाता है या पर band कहता है कि बहुत अच्छे उसके बन में जो band होता है वो नीचे से जाके वो जो खंबा सा होता है जो पूरा को पूरा weather change कर रहा होता है band जाके उसे धक्का देने लगता है उसके बन में जो band होता है वो से उखाड के नीचे गिरा देता है जैसे वो से नीचे गिराता है सारा का सारा जो weather होता है वो ठीक हो जाता है उसके बद वो जो heat blast होता है वो ऑपनी गर्मी से सबी लोगों को ठीक कर देता है औरपे सबी डी अने एलियंज को मारके वैदर को ठीक करके और आप सबी लोगों के जान बचाए है किवन कहते है अमने वहाद करी दी काफ़ी सारे और इलियंस को पकड़वाना है एलन कता है कि जब भी तुम्हें मेरी मदद की जरुद हो तब तुम मुझे बुला सकते हो और यह एपिसोड ही नहीं पर खतम हो जाता है